ननत का दुला हम लाएंगी सवेरे सवेरे जब घर के बेटी घर से भागने की बात करें आप समझे सकते हैं कि घर वालों पर क्या बीतेगी पर क्या कारण था जो प्रिया इतनी परेशान हो गई थी और ये कहने पर मजबूर हो गई थी प्रिया अपने परिवार में अपने मम्मी, पापा, बड़े भाई और भावी के साथ रहती थी प्रिया के भाई की अभी अभी शादी हुई थी चलो निकालो 2000 का गुलावी नोट भाईया क्यों भाई, अभी तो शादी में इतना खर्चा हुआ है अब एक पती तेरे भी आप में रख दू कितना तो ले लिया था तुने शादी में मुझसे दिखा दिया न आपने, शादी के पहले तो कैसे मेरे आगी पीछे डोलते थी प्रिया पापा से मेरी शादी की बात कर लो प्रिया और शिल्पा बहुत अच्छी है, एक बर मिलतो लो और जैसे सारी मैनत करके मैंने शादी करवा दी तो दो हजार भी भारी पढ़ गया भईया गलती तेरी ही है प्रिया, दो हजार क्यों, सोने के जुमके माग तू तो मेरी प्यारी बैना है ना, अभी देख तेरी भावी आई है अब रोज उसकी फर्माईशे पूरी करूँगा, फिर बचेगा क्या कुछ मेरे पास देख, ये है ग्यारा रुपे, तेरी फर्माईशे पूरा गरेगा तेरा पती बात तो ठीक गई बेटा तुने, ज्यादा छोटी भी नहीं है प्रिया, तुझसे साल भर की छोटी होगी है साल भर की कहां संतोष की माँ संतोष तो दुर्गा पुजा के समय में हुआ था याद है जब दुर्गा जी की मूरती का विसरजन हो रहा था और आपको दर्द उठाया था कैसे मैं आपको लेकर भागा था डॉक्टर के पास और जब प्रिया हो रही थी तो बहुत जोरो की बारिश हो रही थी सिम्मी सिमी ठंड भी आ गई थी तो सितंबर का वक्त होगा वो मेरे हिसाब से तो साल बड़ से भी कम का फर्क होना चीए दोनों मैं आप भी ना क्या बई ही खाता लेकर बैठ गए हिसाब उस चिसका नहीं कर रही हूं मैं उमर तो हो गए यह ना लड़की की बेटे की तो शादी कर दी है धीरे धीरे प्रिया के लिए भी लड़के देखना शुरू कर दीजी अब ही देखना शुरू करेंगे तब तो साल दो साल में कोई धंका लड़का समझ में आएगा यह सुनते ही शर्माती हुई प्रिया अपने कमरे में चली जाती है और सीधा राहुल को फोन लगाती है वो वक्त आ गिया राहुल जिसका हमें इंतजार था मेरे घरवाले मेरी शादी करने का सोच रहे है तुम तो जान दे हो कि मेरे भाईया और मुझे में बस दस महीने का फरक है तो तुम फिक्र क्यों करी हो प्रिया मैं तो खुद इसी दिन का इंतजार कर रहा था तो बताओ किस दिन आओ अपने परिवार वालों को लेकर तुम्हारे गर कहो तो अभी आ जाओ अरे तुम भी क्या घोडी चटनी को तेयार बैटे रहते हो इतनी हडबडी नहीं करनी पहले मैं घर में सबको बता तो दूँ कि मेरी लाइफ में अलरेडी कोई है प्राब्लम तो नहीं होनी चीए क्योंकि भाईया ने तो पहले ही लाव मैरेज कर लिये वो भी इंटर कास्ट अटलीस तुम मेरी कास्ट के तो हो एक दो दिन गुजरने दो मैं बात करती हूं घर पर इसी तरह दो-चार दिन गुजर जाते हैं पर आप तो जानती है कि एक बार अगर लड़की की शादी की उम्र हो गई फिर जहां सब साथ बैटे तो पहले ही टॉपिक वही निकलता है रात को खाने के टेबल पर सभी एक साथ खाना खा रहे थे तब ही शिल्पा कहती है कैसे मुर जा गया है बिचारी हमारी प्रिया का चैरा उस वक्त शादी की बाद शुरू तो की सबने पर आगे नहीं बढ़ाई ऐसे आराम से धीरे-धीरे काम करने से नहीं चलेगा जल से जल लड़की देखना शुरू करो अरे हाँ शिल्पा, मेरे बिध्यान से निकल गया था आपकी नजर में कोई है क्या पापा पहले तो एक काम कर प्रिया अपनी अच्छी सी फोटो निकाल कर हमें दे दे और एक बार डिटा बना ले तो सही रहेगा अरे अब साफ साफ बोली ना वना प्रिया आज की लड़की है कहीं उसने हाट पैंट में फोटो भेज दी तो होती हुई शादी भी कट जाएगी मैं तुम्हें एक अच्छी सी साड़ी निकाल कर देती हूँ शिल्पा उसी में फोटो खिचवाना वोई सही रहेगा नहीं सही नहीं रहेगा भाबी मैं किसी के लिए कभी साड़ी पहन कर कभी जिन्स पहन कर तो कभी सूट पहन कर फोटो नहीं खिचवाने वाली ये क्या बात हुए बिटा ऐसा ही होता है अब साड़ी में फोटो तो खिचवानी ही पड़ीगी न वनना लड़के वालों को हम क्या दिखाएंगे और दूसरा इसे खाना वाना भी सिखा दे शिल्पा थोड़ा प्राक्टिस कर लेगे प्रिया इतने भी पुरे दिन नहीं आये मेरे ममी और हाँ आप लोगों को कोई लड़का देखनी की जरुवती है मैं किसी को पसंद करती हूँ राहुल नाम है उसका वो भी आप लोगों से मिलना चाहता है क्या तुम किसी को पसंद करती हो और अभी तक इस बारे में किसी को पता ही नहीं है तुम्हें तो बताया होगा ना प्रिया ने संदोश नए मुझे तो खुद अभी पता चल रहा है तुम्हारे साथ ये लो हमारे रिलेशन्शिप को एक महिना तक नहीं हुआ था कि तुमने प्रिया को सब बता दिया था और ये देखो ये छुपी रुस्तम तुमसे सब छुपा कर बैठी है कौन है वो लड़का घरवर है की नहीं उसका परिवार में कितने लोग है अपने भहिया को उसका सारा बायडेटा दे दो वो पता करके आएंगे आज कल के लड़कों का कोई भिरुसा नहीं है कहीं कोई फ्रॉड ना हो फ्रॉड क्यों होगा भाबी मैं कोई बच्ची थोड़ी ना हो मास्टर्स किया है मैंने वो मेरे साथ ही पढ़ता था और उसकी सरकारी नौकरी भी है और वो नौकरी भी उससे बस मेरे लिए मेरी खातर हासल की ताकि जब वो मेरा हाथ मांगने आए तो इसके पास दिखाने के लिए कुछ तो हो इतना पढ़ा लिखा लड़का और वो बी किसे और के लिए नौकरी करे ये सब बस हवा में कहने की बाते हैं प्रिया, वोई किसी के लिए नौकरी नहीं लेता, सब खुद के लिए नौकरी लेते हैं। वसे कितने दिन से जानती हो तुम उसे? ऐसे तो वो ग्रैजूशन से मेरे साथ ही पढ़ रहा था, पर हमारी पहचान एक साल पहले हुई है। ये देखे ममी जी, एक साल का प्यार है, और इसके पीछे तुम दिमाग लगा रही हो। छोड़ो प्रिया, पापा जी तुम्हारे लिए अच्छे से अच्छा लड़का ढून कर लाएंगे। ये सुनते ही प्रिया गुस्से में खाना छोड़कर अपने कमरे में चली जाती है तुमने ऐसी बात क्यों कहीं शिलपा? प्रिया बच्ची नहीं है? उसने किसी लड़के को खुद के लिए पसंद किया होगा, तो जरूर कुछ खास बात हुगी उसमें। एक बार मिल लेते हैं लड़के से। वो तो तुम मिलते रहना बिटा, पर अभी जाकर अपनी बेहन को समझा, लगता है वो नाराज हो गई। आज कल के लड़कों का क्या भरोसा है? पर आप लोगों को फिर भी उस लड़के से मिलना है तो मिलिए मुझे क्या मतलब? अगली सुबह उटते ही शिलपा अपने घर पर एक पंडी जी को बुला लेती है और अपनी ननत की कुंड यहां लाइए भाबी, यह सब क्या हरकत है? अपने मन के लड़के से शादी करने की इच्छा क्या जाहिर कर दी मैंने, तो मेरी कुर्णली में प्राब्लम आगी? अरे तो क्या गलत बोल दिया मैंने? यह प्यार व्यार कुछ नहीं होता. जैसे ही जिम्मेदारी नाम का शेर कराता है, सबसे पहले प्यार नाम का हिरण ही निगला जाता है. लगता है आप भोल गई भाबी, कि आपने भी लव मैरेज की है. हाँ, तो ऐसे ही नहीं शादी कर ले मैंने तुमारे भईया से. पात साल का रिलेशन्शिप था हमारा. मैं जानती थी तुम लोगों की परिव परिवा देती है. और इधर उदर अपनी नानत की शादी की बात चलाना शुरू कर देती है. एक शान जब सभी साथ में बैठे हुए थे. आप लोगों को अगर राहुल की घर नहीं जाना तो मैं राहुल को घर बुला लेती हूं, पापा. एक बार आप लोग उससे मिल तो लीजिए. पसंद नहीं आएगा तो मैं नहीं करूंगी शादी. आपकी कसम. ना जाने कैसा लड़का होगा, हमारे घर की रेप्टिशन का क्या होगा, पापा. कॉले जहकर पता नहीं कौन से पढ़ाए पढ़कर आई है, प्रिया. जरूर उस लड़के ने कुछ कर दिया है प्रिया पर. मेरी बोली आज तुम्हें बुरी लग रही है, प्रिया. पर कल तू ही मेरा शुक्री आदा करेगी. इसलिए इस लड़की का चैप्टर बंद करो, और मैंने एक करोण पती घर के लड़की का रिष्था ढूंडाए तुमारे लिए. वो कल तुम्हें देखने बंद कर देता है. और फिर, प्रिया को कुछ समझ में नहीं आता. वो अपने कमरे में जाकर फूट फूट कर रोने लगती है. और रोती हुई प्रिया जैसे ही भागते हुए हौल में जाती है, तो क्या देखती है? राहुल अपने माता पिता के साथ हौल में बैठा था. लीजे राहुल जी, आ गई आपकी होने वाली बीवी. राहुल, तुम यहां यह सब… कल रात फोन करके तुम्हारी भावी नहीं मुझे यहां आने को बोला प्रिया. तुझे क्या लगा? मैं तेरी शादे के अगेंस्ट हो? नहीं, नहीं, बलकुल नहीं. मैं तो तुम्हारी परिक्षा कर रही थी, कि तुम अपने प्यार के लिए कब तक लड़ सकती हो? और तुम लड़ी? बलकुल पीछे नहीं हटी. तब मुझे समझ में आ गया कि तुम्हारा प्यार सच्चा है. रहुल से ज्यादा तुम्हें कोई चाहा भी नहीं सकता प्रिया. और प्रिया से ज्यादा आपको और कोई नहीं चाहेगा रहुल जी. तो बाप रूना बंद कर दीजी प्रिया जी और जाकर कपड़े बदल कराएए. अभी ही तुम दोनों की सकाय कर देते हैं. और कुछ इस तरह प्रिया को मिल जाता है रहुल और इस कहानी की हो जाती है है एप्पी एंडिंग. पंजाबी लड़कियां शौकिन खाने की, खिलाने की, नाचने की, गाने की, सजने की, सवनने की. लेकिन क्या हो, शादी अगर हो जाए ऐसी फैमिली में जहां. अरे बहु, वो पड़ोसन की बहु को देखा? हे भगवान, इतनी डार्क लिप्स्टिक लगाती है की, ऐसा लगता है पती का खून करके निकली हो कमरे से. अरे पंजाब ही है ना, कपड़े भी उसके ऐसे भड़काओ, लगता है जैसे डिस्कोर डांसर वाले कपड़े हो. सास ससुर बोल रहे थे, बिचारी सिमरन, अलमारी के अंदर रखे अपने कपड़ों को निहार रही थी. हाई रे, मेरे मम्मी ने कितने शौक से ये सिपियाँ वाला सूट दिया था, लेकिन इन लोगों ने तो कटन पहना पहना कर हालत कराब कर दी है. हाई रे, मेरे दल लिप्स्टिक भी सारी सूख गई, पूरा जीवन लिप बाम लगा कर ही चलाना हुगा. खेर, पंजाबी बहु सिमरन काम पर लग जाती है, और फिर रात को खाने की टेबल पर. अरे सिमरन, दाल देना जरा. वो ना छोले है, दाल ये रही. दाल के सामने छोले ऐसे लग रहे थे, जैसे की सिम्पल पानी की सामने जीरा जल. वो छोले कितने स्पाइसी लग रहे है, देना जरा. अरे ना ना बेटा, तु ये दाल खा. ये खाना हम लोगों को सूट नहीं करता. बहु को खाने दे, वो बचपन से यही खा रही है ना. लॉल मिल्च, बहुत सारा तेल और. बस बस माच जी, वो क्या है ना, मैं अपने खान पान के लिए कुछ नहीं सुन सकती. आपको नहीं खाना तो मत खाये ना. लेकिन मैं जो खा रही हैं, वो सही है या नहीं है, ये तो ना बताएं, समझी. हाई रे, जबान तो देखो कितनी चल रही है. हाँ, तो गुंगी थोड़ी ना हूँ, चलेगी ही ना मेरी जबान. अरे देख बहु, कम बोला कर, एक तो वैसे ही तेरे पर काटने हैं मुझे, उड़ने बहुत लगी है आजकल. अच्छा, कैंची है, तो खुद की जबान काट लो ना. एक तो अच्छे खासे घर से थी, दिन बर माज मस्ती, भंगड़ा, शिंगड़ा, मक्की की रोटी जाग, कहां शादी कर दी माने पता नहीं, दिन बर सारंगी की टून टून सुनो. अरे क्यासी बात कर रही हो बहु, कितना मानसिक सुकून मिलता है, कभी ध्यान देना. सबी अपने कमरे में चले जाते हैं, लेकिन ये जंग तो वही चलती ही राती है, अगली सुबाब. अरे ये, ये क्या पहना है? बहु जो पूरे लाल रंग के जोड़े में, बालों में परांदा और हाथों में भर भर कर चुड़िया पहन कर रखी थी. अरे ये क्या जाकी सजा रखी है? देखे माजी, जिब आपना मेरे कल्चर के रिस्पेक्ट नहीं करती, तो मैं क्यों करू आपकी कल्चर से प्यार? अब तो मैं वही पहनूँगी जो मुझे ठीक लगता है. अरे देख, यहां रहना है, तो हम लोगों के हिसाब से रहना होगा. अच्छा जी, बड़ा हिसाब किताब करना सीख रही है, जिब गर आई थी, रिस्ता लेकर तब तो बोल रही थी, लड़की जैस से मरजी रहे, हम बेटी लेने आए हैं, बहु नहीं. हाँ, हाँ, वो तो मैंने बहु भी कभी बेटी थी वाली फिल्म देखी थी ना, तो उसका डायलों ग्याद कर रही थी. अरे तो फिर मैं अभी तो खुद को मिक्का की हिरो इन मान रही हूं ना? अरे बहु गर्मी बहुत है, कुछ ठंडा ला. बहु किचन से बड़े इसी ग्लास में लस्सी मक्षन डालकर ले आती है. यह क्या बहु, दूद? अरे दूद नहीं है, लस्सी है, पापा जी, पीजिये ना, पेट को ठंडा रखती है. ला बहु, आज तेरी ही इच्छा मान लेता है. अरे यह क्या पी रहे हो, रुको मैं नहीं मूपानी लेकर आती हूँ. अरे रहने दो ना, बहु की भी माननी चाहिए कभी-कभी. जो ससुर, कभी छोटी सी कटोरी से ज्यादा दही ना खाया हो. वो पूरा ग्लास भर कर उपर से मक्षन के साथ लस्सी पी ले तो. दिखा माजी, पापा ने के से लस्सी पी ली और मस्त हो गया. अरे कभी-कभी ना कुछ अलग ट्राई करना चाहिए. अच्छा, क्या बनाया है फिर आज खाने में, ला मैं बिट्राई कर लेती हूँ. बहु फटा-फट मैदे का भटूरा और धे सरा चनाला कर सास के सामें रख देती है. आरा, इसका रंग मिट्टी जैसा क्यों है? मसाला, माजी मसाला है, मिट्टी नहीं, खाईए तो. बेटा, पानी की बोटल ला दे बस तू साथ में. बहु का बनाया छोला भटूरा सास खा तो लेती है, लेकिन अगली सुबब... हाई रे, सर में दर्द हो रहा है. और मेरा तो पेटी खराब हो गया है. यह लस्सी का अगला सूपर समक्कन. कुछ भी पच्चा हो ऐसा लग नहीं रहा. अरे, मैंने तो समझ लो, मैंदे में लाल मिर्चला पेट कर खा ली है. हाई रे, ए बगवान, मुझे तो नियंदारी है, मैं तो सोने जा रहा हूँ. अरे, क्या हो गया आपको? आप तो कभी दिन बे सोते नहीं. पता नहीं, यह लस्सी पीकर क्या हो गया? मैंने कहा था, सिंपल और हलका खाना खाया करिये. दोनों बेटे को सारी बात बताते हैं. क्या है, सिम्रन? मापापा को इतना हैवी खाना क्यों खिला दिया? अरे, सिब नाटक है तो मारे मापापा के. दिखावा है दिखावा इतना भी कुछ नहीं खिला दिया कि बेमार होने का नाटक कर रहे हैं अरे पूरा भारत खाता है सकाना यही दो लोग है जिने प्राबलम है अरे नहीं बहू हम नाटक नहीं कर रहे हैं रहने दो मा, वैसे मैं कहा रहा हूँ कि आज के बाद जो भी तुम्हें खाना है वही बनाओ, लेकिन किसी को जबर्दस्ति कुछ नहीं खाना है, खाना पिना हर किसी के अपनी पसंद का होना चाहिए, बहु को गुस्सा आजाता है, देखो जी, अब तो मैंने भी किसम खा लि आए हैं समझी, और ये तो बहुत खुशी की बात है समधन जी, कुछ दिन हम लोगों का भी मन लग जाएगा, अब क्या था, सुबर नाश्ति के वक्ट, ये लुमा पोहा और ये ग्रिन टी, खाने में, मा ये मुख के हलकी दाल, और ये पतले फुलके, फिर रात में, मा ये मेरा तो पेटी नहीं बर रहा, अरी ये हलका खाना खा कर तो लग रहा है कि कहीं मैं ही हलकी ना हो जाओ, मैं तो कहता हूँ, चलो, कहीं और चलते हैं, होटल में ही रहा लेंगे, या कुछ बहाना बना कर बहार चलकर खाना खा लिया करेंगे, क्यों, हाँ यही ठीक है, कल व आप लोगों ने तो हम लोगों की महले में बेजज़ती करा दी अरे पड़ोसी कह रहे हैं कि हम आपको खाना नहीं दे रहे हैं जो आप लोग बाहर जाकर खा रहे हैं अरे नहीं नहीं, वो बात यह है कि हम लोगों को इतना हलका खाने की आदत नहीं है ना, तो पेट भर नहीं रहा है कैसी बात कर रही है तुम्हारी मा सिमरत, ये तो बहाना है, खाना खाकर भी किसका पेट नहीं बरता अरह पता नहीं क्यों नाटक कर रहं यह लोग मैं समझ गई, मुझे माफ कर दो, मेरे मबी पापा को कुछ ना को मैंने साथ ससर को जो कहा वो सही नहीं था जिसको जिस खाने के आदत हो उसी से उसका गुजारा होता है समझ गही हूँ मैं जी माफ कर दो